बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम मॉड्यूल 25 डिस्कस करेंगे। मॉड्यूल 25 है डायरेक्टरी मैनेजमेंट। इसके अंदर हम डिस्कस करेंगे कि कौन से ऐसे फंक्शंस हैं जिसको कि आप डायरेक्टरीज़ को मैनेज करने के लिए इस्तेमाल कर सकते हैं। प्रीवियसली हमने ऐसे फंक्शंस देखे हैं जिनको कि हम फाइल्स को मैनिपुलेट करने के लिए यूज़ कर सकते हैं। डायरेक्टरीज़ को मैनिपुलेट करने के लिए जो फंक्शंस हैं उसके ऊपर भी हम यही ऑपरेशंस परफॉर्म करना चाहेंगे। हम डायरेक्टरी को क्रिएट करना चाहेंगे, उसको रिमूव करना चाहेंगे, उसकी लोकेशन को चेंज करना चाहेंगे। तो लोकेशन चेंज करने के लिए जो फंक्शन है वो हम वैसे ऑलरेडी कर चुके हैं, that is move file. तो उसको क्रिएट करने के लिए और दूसरे ऑपरेशंस के लिए जो फंक्शंस हैं वो हम डिस्कस करते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं सबसे पहले एक एपीआई लिस्टेड है क्रिएट डायरेक्टरी। इसकी जो रिटर्न टाइप है that is बूल, और ये एक जेनेरिक स्ट्रिंग के अंदर एक पैथ नेम ले रहा है जिस पैथ के ऊपर आप चाहते हैं कि उस डायरेक्टरी को क्रिएट किया जाए, और इसके साथ कुछ सिक्योरिटी एट्रीब्यूट्स हैं। इन सिक्योरिटी एट्रीब्यूट्स की डिटेल जो है वो ऑफ कोर्स आप एम एस डी एन वगैरह के अंदर भी देख सकते हैं। इसमें आप उसके डायरेक्टरी के सिक्योरिटी एट्रीब्यूट्स के बारे में कि डायरेक्टरी जो होगी रीड ओनली होगी या नहीं होगी, उसको किसके प्रिविलेजेस होंगे, वो सारी इन्फॉर्मेशन जो है आप यहाँ पे स्पेसिफाई कर सकते हैं। फिर दूसरी जो एपीआई आप देख रहे हैं that is remove directory. Remove directory कोई भी एक पाथ पे जो एक डायरेक्टरी है उसको रिमूव करने के लिए, उसको ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल की जा सकती है। तो रिमूव डायरेक्टरी का फंक्शन जो है जस्ट ये सिंपल एक पाथ ले रहा है और ये फंक्शन जो है ट्रू रिटर्न करेगा इन केस आपने जिस पाथ के ऊपर जो डायरेक्टरी स्पेसिफाई की हुई है वो सही तरीके से रिमूव हो जाती है। विंडोज़ के अंदर और भी कई ऑपरेटिंग सिस्टम्स के अंदर एक कॉन्सेप्ट एग्जिस्ट करता है of current directory. Current working directory होती है जिसके ऊपर यानी कि जब भी एक प्रोसेस चल रहा है तो उसकी एक कोई करंट डायरेक्टरी होगी, जो भी वो ऑपरेशंस परफॉर्म करेगा उस करंट डायरेक्टरी के ऊपर परफॉर्म होते हैं। तो करंट डायरेक्टरी को चेंज करने के लिए भी ए पी आईज अवेलेबल है। उसके लिए जो ए पी आई अवेलेबल है यहाँ पे आपको लिस्टेड नज़र आ रही है, that is set current directory. और जस्ट ये एक बड़ा सिंपल स्ट्रेट फॉरवर्ड फंक्शन है। इसके अंदर जस्ट एक वो पैथ ले रहा है, वो पैथ आप स्पेसिफाई करेंगे, जो भी आपने पैथ स्पेसिफाई किया होगा करंट डायरेक्टरी चेंज हो जाएगी, वो वाला वो उस पैथ पे पड़ी हुई डायरेक्टरी जो है वो करंट डायरेक्टरी बन जाएगी। अगर फंक्शन सक्सेसफुल है तो ट्रू रिटर्न करेगा, अनसक्सेसफुल है तो फॉल्स रिटर्न करेगा। और जो इस वक्त करंट डायरेक्टरी है उस फंक्शन की, उस प्रोसेस की, अगर आप वो गेट करना चाहते हैं तो गेट करंट डायरेक्टरी का आपके पास फंक्शन अवेलेबल है। ये इसको आप एक बफर स्पेसिफाई करते हैं और उसकी लेंथ स्पेसिफाई करते हैं। एन बफर लेंथ जो है वो उसकी लेंथ है और एल पी बफर जो है वो that is a pointer to a buffer. तो जो भी करंट डायरेक्टरी होगी उसका पूरा पाथ जो है एल पी बफर के अंदर आ जाएगा अगर वो गिवन लेंथ के अंदर है।
और अगर फंक्शन सक्सेसफुल हो जाता है तो उस केस के अंदर एलपी बफर के अंदर आपको वैल्यू मिलेगी, वो नल नहीं होगा, इनवैलिड वैल्यू नहीं होगी वहाँ पर।